Hello, I am Rupesh Kumar and welcome to the my channel PR Bio Classes. कैसे हैं आप लोग फ्रेंड्स? अगर आपने IGNOU से DNHE उत्तीर्ण कर लिया है तो आपके मन में ढेरों सारे प्रश्न उठते होंगे कि इस वन ईयर का कोर्स लेकर हम कहाँ कहाँ जाएं। आपके पास आप उधेड़बुन में होंगे, ठीक है। लेकिन अगर आप हमारा ये वीडियो देखेंगे तो आपके लिए करियर की जो राहें हैं वो आसान हो जाएगी। हमने पूर्व में भी इसको लेकर बहुत सारे वीडियोज़ बनाए हैं, लेकिन ये वीडियो आपके लिए रामबाण साबित होगा, इसीलिए इस वीडियो को आप कंप्लीट देखें। देखिए, IGNOU का जो DNHE प्रोग्राम होता है, IGNOU का जो DNHE प्रोग्राम होता है, IGNOU का DNHE प्रोग्राम जो होता है यानी diploma in nutrition and health education. पहले इस इस कोर्स को हम लोग नहीं समझ पाते हैं। एक तो ये न्यूट्रिशन से रिलेटेड डिप्लोमा है, न्यूट्रिशन है, साथ ही साथ ये एंड हेल्थ हेल्थ एजुकेशन से रिलेटेड प्रोग्राम है, हेल्थ एजुकेशन है। तो एक न्यूट्रिशन है और दूसरा हेल्थ एजुकेशन है। दोनों को आपको हेल्थ एजुकेशन ही प्रोवाइड करना है और साथ ही साथ लोगों को न्यूट्रिशन से जानकारी भी देना है, न्यूट्रिशन की जानकारी भी देना है। तो लोग जो है कोई भी कोर्स तो तब करता है जब उसको उससे रोजगार उससे जनरेट कर पाए। कोई भी कोर्स का मुख्य ध्येय यही होता है कि हम स्टूडेंट्स को उससे उसकी बेरोजगारी दूर कर पाए। तो निश्चित रूप से DNHE आपकी बेरोजगारी दूर कर सकते हैं। थोड़ा सा जो है आपको मेहनत करना पड़ सकता है। इसमें क्या करना है, DNHE जैसे ही कंप्लीट अगर हो गया आपका, तो आपको अपने विलेज बैक नहीं होना है, क्योंकि विलेज में न्यूट्रिशनिस्ट की अभी मार्केट नहीं है। हम स्पष्ट कर देता हूँ कि आप जिस विलेज से बिलोंग कर रहे हैं वो आपको जानकारी जोड़ देना है गांव में जाके कि मैं न्यूट्रिशनिस्ट हूँ और मेरा काम यह है। अपना एक आईडी बनाइए सर्वप्रथम तो आपको ये करना है, एक आईडी बनाइए, ठीक है, एक आइडेंटिटी कार्ड जिसमें कि आप क्या हैं, कहाँ से पास आउट हैं, आपकी जो एकेडमिक क्वालिफिकेशन है वो बनाइए। और जितने भी मेडिकल दुकानदार हैं या फिर डॉक्टर्स हैं, कंपाउंडर्स हैं, कंपनीज है फार्मासी फार्मासी की, सबके पास वो आईडी कार्ड आप दीजिए। अच्छे अच्छे डॉक्टर्स कंपाउंडर के पास भी दीजिए, गाँव में भी आप दे सकते हैं। और फिर जो शहर में आप जो रहते हैं वहाँ पे एक छोटा सा आप ऑफिस दीजिए। सब प्रथम काम तो आप ऑफिस दीजिए। ऑफिस दे देने के बाद आप वहाँ पे एक अपना प्रिस्क्रिप्शन तैयार कीजिए, एक डाटा तैयार कीजिए वहाँ पे, एक प्रिस्क्रिप्शन। प्रिस्क्रिप्शन में क्या होना चाहिए मैं आपको बता दूँ। आपका आप नाम होना चाहिए कैंडिडेट का जो आपके पास आएंगे, उसका नाम, उसका सेक्स, उसके एज, उसका वेट, उसका बॉडी टेम्परेचर, उसके जो वाइटल साइंस है, उसके बीपी, ब्लड शुगर, वेट तो हम बता ही दिए। उसके बाद रंग कैसा है, उसका लाइफ स्टाइल कैसा है, वो किस ऑक्यूपेशन से, किस पैसे से जुड़े हैं, किसान है कि बिजनेसमैन है कि जॉब वाले हैं, प्राइवेट जॉब की गवर्नमेंट जॉब, सब जॉब की अपनी अपनी नेचर होता है, वो नेचर से उसके स्वास्थ्य पर भी बुरा असर पड़ता है। तो वो चीज़ों को आप एकदम बारीकी से पहले आप एक प्रिस्क्रिप्शन बनाइए, अच्छा वाला प्रिस्क्रिप्शन, उसमें डॉक्टर नहीं लिखा होना चाहिए क्योंकि आप डॉक्टर नहीं हैं और आपको इलाज भी नहीं करना है। तो वो प्रिस्क्रिप्शन बनाइए, बड़ा वाला अच्छा वाला प्रिस्क्रिप्शन बनाइए। और प्रिस्क्रिप्शन बना लेने के बाद आप जो ऑफिस तैयार कर रहे हैं वो ऑफिस में आपको अच्छा से ऑफिस लाइमलाइट वाले होने चाहिए। आप अपना जो ट्वेल्थ है, DNHE है, बीएससी किए हैं, अगर नहीं किए हैं तो DNHE के उपरांत आप बीएससी कर ही लीजिएगा, बॉटनी या जूलॉजी केमिस्ट्री से। केमिस्ट्री बॉटनी जूलॉजी ये फेवरेबल है DNHE के लिए, तो केमिस्ट्री बॉटनी जूलॉजी से आप कर सकते हैं, तो वो आप अध्ययनरत रहिए। उसके अलावा और भी जो जानकारियाँ हैं, जैसे आप योग के बारे में जानकारी रखिए, आपके पास ज़रूरी चीज़ है योग। योग और न्यूट्रिशन आप एक दूसरे से कोरिलेट कर सकते हैं, लोगों को बता सकते हैं। और उसके साथ आपको याद रखा रखिए कि आपको मेडिकल साइंस की भी जानकारी होनी चाहिए, कुछ फिजियोलॉजी एनाटॉमी की भी जानकारी होनी चाहिए, ब्लड टेस्ट की भी जानकारी होनी चाहिए, क्योंकि कोई भी ऐसे लोग आ जाएंगे जो आप रिपोर्ट लेकर आएंगे, डॉक्टर साहब ने हमको ये बोले थे, ये हमने जांच कराया था, ये हमारा अल्ट्रासोनोग्राफी रिपोर्ट है, हमारा ये ब्लड टेस्ट रिपोर्ट है, हमारा ये यूरिन टेस्ट का रिपोर्ट है। तो अगर आप नहीं जानना चाहेंगे तो फिर वो भी दिक्कत आ जाए, वो नहीं जानते हैं इस रिपोर्ट को देखने के लिए, और ये रिपोर्ट में क्या अगर कौन चीज़ घटा है तो कौन सी बीमारी शो कर रहा है, कौन चीज़ बढ़ गया तो कौन सी बीमारी शो कर रहा है। तो इस चीज़ को भी जानने के लिए आप थोड़ा बहुत मेडिकल साइंस को पढ़ना पड़ेगा, तो वो मेडिकल साइंस को आप पढ़िए। तो मेडिकल साइंस की भी थोड़ी बहुत आपको नॉलेज होनी चाहिए, थोड़ी बहुत नहीं, हम तो कहते हैं आपको ये DNHE में इतना लग जाइए कि फिर आप ज़्यादा जन इसमें आप मेडिकल साइंस को पढ़िएगा तो नॉलेज आपका ही बढ़ेगा। तो ये चीज़ों को ध्यान में आपको रखना चाहिए। उसके बाद क्या है कि आपको इसमें आपको ध्यान में एक ये तो रहेगा ही नॉलेज, आपको ये मेडिकल साइंस का भी हो गया, योगा थेरेपी का भी जानकारी हो गया, और उसके बाद प्रिस्क्रिप्शन भी आपने बना लिया। तो अब क्या आएगी कि लोगों को कनेक्ट कैसे करना है, तो लोगों को कनेक्ट करना है कैसे करना है, तो आप एक बार कोई आयोजन कर सकते हैं। अगर आपके पास वह भी पैसा नहीं है तो फेसबुक है, फेसबुक में तो कोई पैसा नहीं लग रहा है, फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, यूट्यूब पे आप लोगों को सेवा देना शुरू कीजिए, चैनल बनाइए। और यूट्यूब पे यार आ, मतलब मोटापे से दूर करने के लिए क्या करना चाहिए, पतला दुबला पतला आ, को जो है दूर करने के लिए क्या करना चाहिए, वो आप खुद DNHE वाले हैं, आप वीडियो बनाइए, हमको बताइए, मैं खुद जो है आपका वीडियो देखूंगा, मैं भी चाहता हूँ हट्टा कट्टा बन जाऊँ, तो मैं खुद आपका वीडियो देखूंगा। तो आप वीडियो बनाइए और लोगों को जागृत कीजिए कि ये कीजिए। वह क्या अमीर आदमी स्वस्थ रह सकता है? नहीं, गरीब आदमी भी स्वस्थ रहता है, वो ज़्यादा स्वस्थ रहता है और बिना फल फूल का भी वो स्वस्थ रहता है। तो उसके घर में जो उपलब्ध है, जो भोजन सामग्री, उसी से ज़्यादा से ज़्यादा वो आ, कैसे आउटपुट ले पाएगा उसको बताइए आप। और भोजन के साथ साथ लोगों की आदतें भी सुधार कीजिए कि सुबह उठ के क्या करना चाहिए, कितना पानी, कितना खाना खाना चाहिए, सुबह में क्या डाइट लेना चाहिए, अंडा कितना खाना चाहिए, मीट कितना खाना चाहिए, मछली कितना खाना चाहिए, कोई वेज है तो उसको क्या खाना चाहिए, कोई नॉन वेज है तो क्या करना, मतलब हर व्यक्ति के को कैटेगराइज करते हुए, हर एज ग्रुप को कैटेगराइज करते हुए, छोटे बच्चों की नवजात शिशु के लिए, उससे ऊपर, उससे ऊपर, उससे ऊपर वयस्क के लिए, एडल्ट के लिए, उसके बाद जो है ओल्ड एज के लिए, उससे भी ज़्यादा ओल्ड एज वाले के लिए, उम्र पाँच पाँच साल का आप गेट लीजिए, पाँच साल के लिए बनाइए, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल, पच्चीस साल, तीस साल, हर एज वाले के लिए आप अलग अलग डाइट चार्ट दीजिए, लोगों को अवेयरनेस कीजिए, आंखों की सुरक्षा कैसे करेंगे, बाल की सुरक्षा करने के लिए डाइट कैसे क्या करना चाहिए, पेट से संबंधित बहुत सारे डिजीज आ रहे हैं तो आप वो बताइए कि भाई आप डालडा से बने सामग्री मत खाइए, मैदा से बने सामग्री मत खाइए, यही सब चीज़ बन बताइएगा आप। फिर वहीं से आप अपने लिए लोगों को कोशिश कीजिएगा कि ऑफिस तक आए लोग, अपने डायबिटीज़ को नियंत्रित करने के लिए उसका डाइट चार्ट कैसा होगा, अपने हाई बीपी को नियंत्रित करने के लिए कैसा डाइट चार्ट होगा, उसके बाद अपने मोटापे से ग्रस्त लोगों के लिए क्या आप देना चाहेंगे, कोई दुबला पतला है तो उसके लिए आप क्या देना चाहेंगे, कोई गर्भवती महिलाएं हैं तो उसको क्या देना चाहेंगे। फिर <coughs> वहाँ वहाँ जब आप व्यवस्था बढ़िया से कर दीजिएगा, लाइमलाइट में आ जाइएगा, कुछ डॉक्टर सबसे भी आप संपर्क कीजिएगा, तो फिर धीरे धीरे लोग आपके पास जाना शुरू हो जाएगा। फिर लोग आपको कॉल भी करेंगे, जो आपके पास नहीं जा पाएंगे कॉल भी करेंगे, और वहाँ से फिर आप क्या कीजिएगा तो कॉल पे जाइए, कॉल करने का चार्ज अलग लगेगा, अलग आप लीजिएगा, तो फिर वहाँ से आपकी कहानी स्टार्ट हो जाएगी। और फिर इतना मन लगेगा कि फिर लोग आपको देखिए तीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार, पैंतीस हज़ार पर मंथ कमाना इस कोर्स को लेकर हमको नहीं लग रहा है कि बहुत टफ है। आपको तीन चार मंथ, पाँच मंथ, छः मंथ मेहनत करना पड़ेगा और फिर अपनी नॉलेज को बढ़ाना पड़ेगा। यूट्यूब, फेसबुक और इंस्टाग्राम पे तो आपको आना ही चाहिए पड़ेगा, क्योंकि अभी के समय में ये DNHE थोड़ा सा लोगों के लिए अलग लोगों को लगता है। DNHE बताइएगा हम न्यूट्रिशनिस्ट है तो लोग समझता है डाइटिशियन का है का रोटी सब्जी भात दाल सब्जी खाएंगे उसी में लोग समझता है मजबूत रहेंगे। तो लोगों, हम जो यहाँ पे लोग हैं तो वो अभी न्यूट्रिशनिस्ट को का रोल को नहीं समझ पा रहे हैं, ठीक है। तो आपको थोड़ा मेहनत करना ही पड़ेगा, तो ये चीज़ कीजिए और आगे बढ़िए, निश्चित तौर पे आप जो है इसमें कमाल कर जाइएगा, आपका करियर सेटल हो जाएगा। हमने इससे पिछला में भी तीन चार वीडियो बनाया, उसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप उसको भी देख सकते हैं, ये वीडियो को भी देखिए। कोई दिक्कत होता है तो आप कॉल कीजिए, व्हाट्सएप कीजिए, हम आपके लिए हाजिर हैं कोई भी क्वेरी के लिए।